हालो टेडर्स वेलकम तो लाइस ब्लू मैं हूँ दिफेन गोवे और आज हम देखेंगे कुरूड वैल कहां पर एंटी कर सकता है तो कुरूड वैल आप देख सकता है लाज तो तो श्री देख कॉंटिनुवास प्राइस निचे आ रहा है और यह मोविंग आपरेस एक रेजि सकता है अगर यहां पर थोड़ा देली बिजिस में इहां पर बुलिस कॉंफर्मेशन किया हुआ है तो इसलिए मुझे लगता है ज़्यदा से ज़्यदा बाई में ही जाना अच्छा रहेगा क्योंकि आप देख सकता है अगर हम बड़ा वला टाइम वेम में देख सकता है इ तो एग जेकिश सपोर्टर रेजिस्टेंट का पाउस में ही एक दोजी पेटन फोर्म हा तो अगर उसा फोर्म होता है तो यह ज्यादा से ज्यदा बाई सिकनल एक स्टान उता है तो इसलिए आपको ज्यादा मुझे लगटा है सेल लेना है तो डूरा रिस्क हो सकता है फिर देली और लेकिन फोर आवर यहां पे आप ट्रेंड में है तो इहां पे आप देख सकता है लेकिन आप ट्रेंड में फोर आवर में भी थोड़ा बहुत एक बुलिस एक फर्म हुआ है तो इसलिए यहां से मुझे लगठा है जो रिट्रेश्मेंट किया हुआ यहां से फिर से उपर जाने का chances है तो इसलिए आप देख सकते है और 15 minute में भी आप देख सकते है 15 minute में चोटा जैसे हम चोटा time frame में यहाँ पर अभी भी downtrend में ही है लकिन downtrend मुझे लगठ़ा है यहां से यह जो सपोर्टिंग लाइन यहां से डाउंट्रेंड खटम होके यहां से फिर चे आफ्टेंड लेना शुरू करेंगे तो इसलिए आपको बाय कहा करना है तो बाय के लिए आप देख सकते हैं यहां पर मुझे लगता है 200 मोविंग एवरेस के उपर से ही बाय जाना छही है तो प्राइस रहें गें अराउंड 27,085 का उपर आप बाय जा सकता है यहां से नहीं तो मार्केट यह ग्याप आप ओपेन हुआ है तो यहां से रिफार्सल मार्केट नीचे भी आ सकता है तो अगर नीचे यहां पर मिले तो से अप बाय ले सकता है और पीट नीचे एसलस लागा सकता है राइख . So, I hope you enjoyed this video. If you like this video, please like and subscribe. Thanks for watching.